हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए आज की जो हमारी क्लास है वो SUM OF FACTORS से रिलेटेड है, ठीक है। आज हम गुणनखंडों का योगफल देखने वाले हैं कि उसको कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए स्टूडेंट, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ SUM OF FACTORS. ठीक, कोई भी अगर आपको कोई नंबर दिया हो, फॉर एग्जांपल 12 दिया है, तो आपको बताना है कि इसके जो FACTORS होंगे उनका सम कितना होगा, ठीक है। तो इसमें तीन तरह के पार्ट मैं आपको कवर कराऊंगा आज की क्लास में। कौन-कौन से? जैसे टोटल नंबर ऑफ FACTORS होते हैं, EVEN FACTORS होते हैं और ODD FACTORS होते हैं, ठीक। तो इन तीनों तरह के FACTORS का आज मैं आपको सम बताने वाला हूँ, ठीक है, कि इन तरह इनके FACTORS का सम कैसे निकाला जाता है, ठीक। और ये जो सम, अ, सम निकालने से पहले ये जो FACTORS हैं ये कैसे निकाले जाते हैं, ये पिछली क्लास में मैं आपको बता चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप इसी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, वहां मैंने FACTORS कैसे निकाले जाते हैं वो आपको पूरी तरह से सिखा दिए, ठीक है। आज मैं FACTORS के क्या बताने वाला हूँ, सम, योगफल बताने वाला हूँ, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सीधे हम सवाल देखेंगे और वहाँ कैसा फॉर्मूला आपको लगाना है या कैसा कॉन्सेप्ट आपको सीखना है वो मैं डायरेक्ट बताने वाला हूँ, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला, पहला कॉन्सेप्ट क्या है, SUM OF TOTAL NO OF FACTORS। पहले हम टोटल नंबर ऑफ FACTORS के क्या निकालेंगे, सम निकालेंगे, ठीक है। तो एक एग्जांपल लिखा हुआ आपके सामने 60, ठीक। 60 को हमने क्या किया, सबसे छोटे उसके FACTORS में कन्वर्ट कर लिया। ये इसके FACTORS लिखे हुए हैं, 2 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 1 इंटू 5 की पावर 1, ठीक। अब इसमें SUM OF TOTAL NO OF FACTORS हमें ये फाइंड करना है। तो इसका कॉन्सेप्ट ये है कि जैसे ये 2 की पावर 2 लिखा है तो आपको कहाँ से 0 से स्टार्ट करना है, मतलब 2 की पावर 0 लेना है, फिर प्लस करना है, फिर 2 की पावर 1 लेना है, फिर कहाँ तक लेना है, जहां तक इसकी पावर है, 2 की पावर 2, ऐसा लेना, ठीक है। ये इसका कॉन्सेप्ट हो गया पहले नंबर का। फिर इनटू लगाओ बीच में, फिर क्या है, 3 की पावर जीरो, अ, 3 की पावर 1 है, तो फिर 3 की पावर 0 से स्टार्ट करो, कहाँ तक, 3 की पावर 1 तक। फिर 5 की घात 1 है तो 5 की पावर 0 से स्टार्ट करो, कहाँ तक, 5 की घात 1 तक। तो ये आपने जो लिखा है यही क्या होगा, SUM OF TOTAL NO OF FACTORS, ठीक है। इसको आप सॉल्व कर लीजिए। 2 की पावर 2 कितना होता है, ये हो जाएगा 4, प्लस ये 2 की घात 1, 2 हो जाएगा और यहाँ जाएगा 1, है ना। और यहाँ क्या आएगा, ये आएगा 1 प्लस 3, इंटू यहाँ क्या आएगा वन प्लस फाइव। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, कितना हो जाएगा चार और दो छः और एक सात, ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा छः। ठीक है, सेवन इंटू क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो, सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, दो बचेगा, सात दूनी चौदह और दो सोलह। तो फाइनली हमारा कितना आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी एट। मतलब साठ के टोटल नंबर ऑफ FACTORS का जो सम होगा वो कितना होगा वन सिक्सटी एट होगा। क्लियर है आगे समझ में। नेक्स्ट दूसरा एग्जांपल बता देता हूँ। मान लो थ्री हंड्रेड लिखा हुआ है, तो इसके मैंने आपको फैक्टर यहाँ डायरेक्ट लिख दिए हैं, ये आप फैक्टर करना देख लेना कैसे करते हैं, पिछले वीडियो में मैंने डिटेल में बताया है, अभी मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। सीधे हम देखते हैं sum of total number of factors कितने आएंगे। दो की पावर दो लिखा है तो कहाँ से स्टार्ट करना आप जीरो से, दो की पावर जीरो प्लस दो की घात एक प्लस दो की घात दो, जहाँ तक ये दिया हो पावर। फिर इंटू में आ जाएगा तीन की पावर जीरो प्लस तीन की पावर एक, फिर इंटू में आ जाएगा पाँच की घात दो है तो पाँच की घात जीरो प्लस पाँच की घात एक प्लस पाँच की घात दो। ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिए, ये कितना हो जाएगा फोर प्लस ये हो जाएगा टू प्लस वन, है ना, ये हो जाएगा वन प्लस थ्री, या कितना हो जाएगा वन प्लस फाइव और प्लस ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा। अब आप इसको जोड़ लेना, चार और दो छः और एक सात, तीन और एक चार, और ये कितना हो जाएगा पच्चीस पाँच तीस और एक इकतीस। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ये आएगा एक एट सिक्स एट। ठीक, तो तीन सौ के sum of total number of factors कितने हो जाएंगे एट सिक्स एट। ठीक है, आगे समझ में। चलिए अगला अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं। अगला देखिए अब आता है even, sum of even factors. Number वही हैं साठ और तीन सौ, इनके FACTORS भी लिखे हुए हैं। अभी आपने टोटल नंबर ऑफ FACTORS निकाले हैं, अब हम निकालेंगे EVEN FACTORS. ठीक है, तो EVEN FACTORS कैसे निकालते हैं देखिए, SUM OF EVEN FACTORS. ठीक, तो SUM OF EVEN फैक्टर निकालने के लिए <clears throat> सिर्फ थोड़ा सा चेंजेस करना है। जो सम संख्या दिख रही है इन तीनों में सम संख्या कौन सी दिख रही है, इवन नंबर कौन सा है, सिर्फ ये है टू। तो जब भी EVEN FACTORS आप निकालोगे तो आपको इवन नंबर देखना है, ऑड वाले से कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ क्या देखना है इवन वाला। अब इवन वाला देखना है तो उसमें क्या चेंजेस आएगा, जहां पे आप दो की घात जीरो से ले रहे थे तो यहाँ पर इवन नंबर में आपको क्या करना है, इसका जीरो वाला टर्म नहीं लेना है, सीधे वन से स्टार्ट करना है। कहाँ तक, जहां तक इसकी घात जा रही हो। जैसे मैंने दो की पावर जीरो लिया था, फिर दो की पावर वन लिया था, फिर दो की पावर टू लिया था, है ना। तो आपको ये टर्म नहीं लेना है, ये वाला टर्म हटा देना।
ठीक है, क्यों हटा रहे हैं? क्योंकि पावर अगर जीरो लोगे तो ये हो जाएगा वन और ये पूरा नंबर क्या बन जाएगा? ऑड बन जाएगा, इसलिए हम इसको हटा रहे हैं। ठीक है, तो ये नहीं लेना है इवन वाले में, सिर्फ इतना लेना है। <clears throat> ठीक है, क्योंकि ये जब लोगे तो ये एक इवन नंबर देगा और इवन नंबर का अगर किसी भी नंबर मल्टीप्लाइड करो, चाहे ऑड हो चाहे इवन, वो हमेशा इवन बनेगा। ठीक है, इसलिए इस टर्म को हटा देते हैं। तो कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा तीन की घात जीरो प्लस तीन की घात एक, यहाँ आ जाएगा पाँच की घात जीरो प्लस पाँच की घात एक। ठीक है, ये टर्म छूट गया है, मतलब दो दूनी चार और ये दो कितना हो जाएगा छः। ठीक, मतलब दो ही टर्म आएंगे यहाँ पर, कितना आएगा फोर प्लस टू, यही आएगा, दो दूनी चार और दो छः, है ना। इंटू में क्या जाएगा, यहाँ आ जाएगा ये फोर, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, यहाँ क्या जाएगा पाँच और एक छः। ठीक है, ये बन जाएगा वन डबल फोर। तो साठ के SUM OF EVEN FACTORS कितने हो जाएंगे, वन डबल फोर। क्लियर। अब देखते हैं थ्री हंड्रेड के इवन फैक्टर, तो SUM OF EVEN FACTORS of three hundred is equal to क्या आएगा, दो की पावर जीरो से नहीं लेना आपको, दो की घात एक, क्योंकि इवन नंबर दो है तो आप कहाँ से लोगे, दो की घात एक से, कहाँ तक, जहाँ तक पावर हो, दो की घात दो। तीन होता तो दो की घात तीन भी ले लेते, चार होता तो दो की घात चार भी ले लेते। फिर इंटू तीन की पावर जीरो प्लस तीन की पावर एक, फिर इंटू पाँच की घात जीरो प्लस पाँच की घात एक प्लस पाँच की घात दो, कितना आएगा ये, दो दूनी चार, तो दो प्लस चार है ना, यहाँ क्या आएगा one plus one plus three, यहाँ क्या आएगा one plus five plus twenty five. ठीक है, ये कितना हो गया सिक्स इंटू फोर और इंटू कितना हो जाएगा ये थर्टी वन वन। आप इसको मल्टीप्लाई कर लेना तो ये आएगा सेवन डबल फोर। ठीक है, तो तीन सौ के SUM OF EVEN FACTORS कितने हो जाएंगे हमारे पास सेवन डबल फोर। क्लियर है, आगे समझ में। चलिए अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं आप। अगला कॉन्सेप्ट किससे रिलेटेड है, ऑड से। ठीक है, SUM OF ODD FACTORS. अब ये नंबर लिखा हुआ है, हमें इसमें बताना है SUM OF ODD FACTORS कितने होंगे। ठीक, एक तरीका और बता देता हूँ, जैसे अभी आपने प्रीवियस में, अभी प्रीवियस स्लाइड में जो देखा है कि अगर आपने total SUM OF TOTAL FACTORS निकाल लिया है ना आपने, फिर क्या निकाल लिया आपने, SUM OF EVEN FACTORS निकाल लिया, तो टोटल फैक्टर में से अगर इवन फैक्टर घटा दोगे तो क्या आ जाएगा, SUM OF ODD FACTORS. ठीक, तो एक तरीका ये भी है। तो टोटल फैक्टर हमने कितने निकाले थे साठ के, देख लेते हैं कितने निकाले हैं वन सिक्सटी एट, और इवन फैक्टर कितने निकाले हैं वन डबल फोर। तो यहाँ पर वन सिक्सटी एट माइनस क्या होना चाहिए, वन सिक्सटी एट टोटल है, फिर वन डबल फोर, ये क्या है, इवन है, अगर इसमें से आप घटा दोगे तो कितना आना चाहिए ये ट्वेंटी फोर, जो कि क्या होगा, सम ऑफ ऑड FACTORS होगा। ठीक है, तो एक कॉन्सेप्ट ये भी है, लेकिन अगर डायरेक्ट निकालना है मान लो सम ऑफ ऑड FACTORS, तो sum of odd factors direct निकालने के लिए कॉन्सेप्ट ये है कि जो इवन वाला नंबर दिख रहा है उसको आप भूल जाओ, उसको हटा दो, बिल्कुल इसको हटा दो। जो दो दिख रहा है इवन वाला दिख रहा है उसको भूल जाओ, सिर्फ ऑड वाले बस ले लो उसी रूल से। तो यहाँ आ जाएगा तीन की घात जीरो प्लस तीन की घात एक, फिर इंटू में क्या जाएगा पाँच की घात जीरो प्लस पाँच की घात एक, कितना हो जाएगा ये आ जाएगा कितना वन प्लस थ्री, ठीक है, और यहाँ का हो जाएगा one plus six sorry five, है ना, कितना आ गया फोर इंटू सिक्स, कितना हो गया ये ट्वेंटी फोर। क्लियर है? तो देखो या तो यहाँ से निकाल लो या फिर आप यहाँ से निकाल सकते हो, दोनों तरह से आंसर आपका सेम आएगा। ठीक है, अब हम तीन सौ का भी देख लेते हैं, टोटल FACTORS कितने आ रहे थे इसके, देखो एट सिक्स एट और इवन फैक्टर कितने आ रहे हैं सेवन डबल फोर। ठीक है, तो ऑड फैक्टर कितने आने चाहिए, एक तरीका अपन यहाँ लगा लेते हैं, एट सिक्स एट में से सेवन डबल फोर ये हटाना है क्योंकि टोटल फैक्टर और ये कितना जाएगा इवन फैक्टर, तो आठ में से चार गया चार, छः में से चार गया दो, और ये हो जाएगा एक सौ चौबीस, मतलब एक सौ चौबीस आना चाहिए। अगर आपने ये नहीं निकाला तो आपको डायरेक्ट निकालना है, है ना, तो उसके लिए sum of odd factors direct निकालने के लिए इस नंबर को हटा दो, फिर ये वाला देख लो कितना जाएगा, तीन की घात जीरो प्लस तीन की घात एक, फिर इंटू पाँच की घात जीरो प्लस पाँच की घात एक प्लस पाँच की घात दो, कितना होगा ये वन प्लस थ्री, यहाँ कितना होगा वन प्लस फाइव प्लस ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया four into thirty one, multiplied करोगे चार एकम चार, चार तिया बारह, तो यहाँ से भी कितना आ रहा है देखो एक सौ चौबीस, मतलब यहाँ से भी निकाल सकते हो एक सौ चौबीस और यहाँ से भी आप निकाल सकते हो एक सौ चौबीस। क्लियर है आगे समझ में? बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट हैं, एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, आप इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिए। और फिर भी अगर कहीं आपको लग रहा है कि कोई डाउट रह गया है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। ठीक है, अब देखिए मैं एक क्वेश्चन आपको दे रहा हूं करने के लिए, ये क्वेश्चन लिखा है सात सौ बीस, ठीक है, एक नंबर है सात सौ बीस, आपको बताना है sum of total number of factor, पहला answer sum of even factor, दूसरा answer sum of odd factor, तीसरा आंसर। ये तीनों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि इसका आंसर कितना आएगा। ठीक है, आगे समझ में, पर फिर भी आपको कहीं कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो thanks for watching, for more update please like share and subscribe.